class nine में पढ़ने वाले मेरे डियर स्टूडेंट्स, आपकी इंग्लिश बुक Beehive की सेकेंड poem Wind की सबसे इजी एक्सप्लेनेशन, यानी इस पोएम को हम line by line word by word इस वीडियो में समझेंगे। इस पोएम की पोएट हैं सुब्रमण्य भारती और इसको ट्रांसलेट किए हैं इंग्लिश में। असल ये पोएम तो तमिल में लिखा गया है, इसको ट्रांसलेट किए हैं ए के रामानुजन। तो चलो पोएम समझते हैं। पोएम का नाम है Wind. Wind मतलब हवा। असल में ये जो Wind है ये एक मेटाफर है और ये Wind किसके लिए यूज हुआ है उसको पोएम के आखिर में समझेंगे, लेकिन पोएम में जो कुछ लिखा है चलो उसको लिटरली समझते हैं और इसका असल थीम क्या है और ये Wind किसके लिए मेटाफर होके यूज हुआ है उसको आखिर में समझेंगे। लेकिन पोएम स्टार्ट करने से पहले बिफोर you read में जो दिया है उसको पहले समझ लेते हैं। क्या लिखा है देखो, the wind blow strongly, हवा बहुत ज़ोर से बहता है, and causes a lot of destruction, और बहुत सारा बर्बाद करता है। How can we make friends with it, तो हम उसके साथ दोस्ती कैसे बना सकते हैं, दोस्ती कैसे निभा सकते हैं। तो इसी आधार पर पोएम लिखा गया है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। लिखा है यहाँ पोएट बोल रहे हैं Wind को, Wind कम सॉफ्टली, ए हवा तू धीरे धीरे आ। Don't break the shutters of the windows, मेरे घर के जो खिड़की में जो किवाड़ लगा हुआ है उसको मत तोड़। विंडो मतलब खिड़की, शटर जो उसमें किवाड़ जो लगता है shutter. Don't scatter the papers, मेरे रूम में जो पेपर रखा हुआ है उसको मत बिखर, तो आके बिखरा देता है। Don't throw down the books on the shelf, मेरे सेल्फ के ऊपर यानी कपबोर्ड के ऊपर जो बुक यानी किताब धरा हुआ है तो उसको मत नीचे गिरा, तो आके गिरा देता है जब जोर से बहता है। There look what you did, वहाँ देख तूने क्या किया। You threw them all down, तूने तो सबको नीचे डाल दिया, नीचे गिरा दिया। You tore the pages of the books, मेरे किताब के सारे पेजेस को तूने फाड़ दिया। You brought rain again, सिर्फ इतना ही नहीं तो अपने साथ बारिश भी लाया है। You are very clever at poking fun at weaklings, तू बड़ा ही चालाक है। कौन से काम में? Poking fun at weaklings, weaklings मतलब जो कमज़ोर आदमी का मजाक बनाने में तू बहुत ही इस काम में चालाक है। You are very clever at poking fun at weaklings. Frail crumbling houses, frail मतलब कमज़ोर, हाउसेस मतलब घर, क्रम्बलिंग मतलब, मतलब उसको टुकड़ा टुकड़ा कर देना, यानी जो कमज़ोर कमज़ोर घर होता है तो उसको टुकड़ा टुकड़ा कर देता है। क्रम्बलिंग डोर्स, दरवाजे को भी टुकड़ा टुकड़ा बना देता है। क्रम्बलिंग राफ्टर्स, राफ्टर मतलब घर में जो बीम, लकड़ी का बीम है उसको भी तो टुकड़ा टुकड़ा बना देता है। क्रम्बलिंग वुड, और जो लकड़ी का सामान है घर में उसको टुकड़ा टुकड़ा बना देता है। क्रम्बलिंग बॉडीज, और ये घर का जो मैं मालिक हूँ मैं टुकड़ा टुकड़ा बन जाता हूँ, यानी टूट जाता हूँ। क्रम्बलिंग लाइफ्स, मेरी ज़िंदगी टूट जाता है, टुकड़ा टुकड़ा हो जाता है। क्रम्बलिंग हार्ट्स, मेरा जो दिल है, मन है, वो भी बिखर जाता है, यानी टुकड़ा टुकड़ा हो जाता है। The wind god winnows, यहाँ विंड यानी हवा को गॉड बोला गया है, वो पावरफुल है और विनोज करता है यानी उड़ा देता है। एंड क्रॉसेस देम ऑल, ये सारे चीज़ को क्रॉस भी कर देता है यानी कुचल देता है। He won't do what you tell him, वो नहीं करेगा वो काम जो तुम उसको बोलोगे। तुम उसको बोलोगे कि ये ना कर, वो ऐसा करके रहेगा। अगर उसको कहोगे ये कर तो वो करेगा नहीं, उल्टा करेगा। So come let's build strong homes, वो तो बात नहीं मानता है, तो चलो चलते हैं अपने घर को स्ट्रांग बनाते हैं, मजबूत घर बनाते हैं। Let's join the doors firmly, घर में जो दरवाज़ा हम लगाएंगे उसको स्ट्रांगली यानी मजबूती से जोड़ेंगे। Practice to firm the body, और हम जब टूट जाते हैं ये सब डिस्ट्रक्शन से, तो अपने मन को, अपने बॉडी को फार्म बनाते हैं, चलो स्ट्रांग बनाते हैं। मेक the heart steadfast, और अपना मन यानी दिल को भी स्ट्रांग बनाते हैं। Do this and the wind will be friends with us, ये काम करो, ऊपर जो करने के लिए बोला गया है ये काम करो, यानी अपने घर को स्ट्रांगली बनाओ, अपने बॉडी को स्ट्रांग बनाओ, अपने हार्ट को स्ट्रांग बनाओ। ऐसा अगर करोगे तो wind will be friends with us, ये जो हवा आता है ना, जोर से बहता है, ये हमारा दोस्त बन जाएगा, दुश्मन नहीं। पहले दुश्मन बना हुआ था, अब दोस्त बन जाएगा। तो wind blows out weak fires, क्योंकि विंड हमेशा कमज़ोर आग को बुझा देता है। He make strong fires roar and flourish, लेकिन जो आग मजबूत होता है, पावरफुल होता है, वो उसको ज़्यादा गरजने में मदद करता है, उसको फैलाने में मदद करता है, उसको बड़ा बनाने में मदद करता है। So his friendship is good, अगर उसके साथ हम दोस्ती बनाएंगे वो दोस्ती हमारे लिए अच्छा है। We praise him every day, फिर हम उसको गाली नहीं देंगे, हर दिन उसका प्रेज करेंगे यानी उसको शाबाशी देंगे। तो ये पोएम का लाइन बाय लाइन कंप्लीट हुआ। असल में ये पोएम एक मेटाफर है। ये जो विंड है ये मेटाफर है किसके लिए? हमारे ज़िंदगी की जो सब प्रॉब्लम है, जो मुश्किलात आता है, तो उसका ये मेटाफर है। तो हमारे ज़िंदगी में मुश्किल परेशानियां आए, आएगा ज़रूर, और हम अगर ऐसे ही पहले जैसे कमज़ोर रहेंगे तो हम सफ़र करेंगे ज़रूर। हम अगर अपने को मजबूती से बनाएंगे, अपनी लाइफ को, अपने हर सामान को, अपने एटमॉस्फेयर को स्ट्रांग बनाएंगे, तो जो मुश्किलात आएगा हमारे ज़िंदगी में वो हमको बर्बाद नहीं कर पाएगा। वो मुश्किल हालत को हम अच्छे से बिता लेंगे। वो मुश्किल हमारे लिए फिर फ्रेंड हो जाएगा, हम आसानी से उसका सामना कर पाएंगे, उसको सॉल्व कर पाएंगे।
और बात रही इस पोएम के राइम स्कीम और पोइटिक डिवाइस की, इसमें कोई राइम स्कीम असल में है ही नहीं, ये एक फ्री वर्स पोएम है। और पोइटिक डिवाइस भी ज़्यादा नहीं है, ये Wind जो यूज़ हुआ है ये एक मेटाफर है और कुछ पोइटिक डिवाइस इसमें नहीं है। तो आशा करता हूँ तुम समझ गए होंगे। जो नहीं समझे हैं पोएम को दूसरी बार शुरू से आखिर तक पढ़ लो, सुन लो, समझ जाओगे। Okay, thank you for watching.